हेलो बच्चों, कैसे हो आप? उम्मीद है कि अच्छे होगे। देखो बच्चों, जब लॉकडाउन हुआ था तो सबसे पहले ये प्रॉब्लम सामने आई कि बच्चे पढ़ेंगे कैसे। तो उसका अल्टरनेट निकाला गया कि भाई ऑनलाइन पढ़ाई होगी। तो ऑनलाइन आप पढ़े, टीचर्स ने पढ़ाया, हमने भी पढ़ाया। फिर ऑनलाइन जब पढ़ रहे थे तो सोचा कि क्वेश्चन पेपर कैसे होगा, तो कोई न कोई प्लेटफॉर्म उसके लिए निकाला गया कि इस प्लेटफॉर्म से पेपर कंडक्ट कराया जाए। तो सभी लोगों के दिमाग में था कि लॉकडाउन अगर खुलेगा नहीं तो क्या बोर्ड पेपर कंडक्ट करा पाएगा। तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये था कि बोर्ड पेपर नहीं कंडक्ट करा पाएगा। सीबीएसई भी हमारे लिए कोई ऐसा मैसेज नहीं छोड़ रही थी जिससे कि हम हंड्रेड परसेंट श्योर हों और बच्चों को ये बात बता पाएँ कि ऑनलाइन पेपर होगा या फिर ऑफलाइन में पेपर होगा। इसके बाद क्या हुआ बच्चों कि पीटी हो गए, ऑनलाइन पीटी हो गए, लेकिन जिस चीज़ की हमें सबसे ज़्यादा इंतज़ार था वो सीबीएसई ने कल क्लियर कर दिया कि अब पेपर ये कंपलसरी है कि ऑफलाइन में ही होगा और आपको सेंटर पर जा कर के पेपर देना पड़ेगा। ये बात क्यों क्लियर हो गई? क्योंकि सीबीएसई ने सैंपल पेपर निकाल दिया। तो जब हमने सैंपल पेपर देखा, और आपने भी हो सकता देखा हो, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी सामने आई जो कि पहले के बोर्ड एग्जाम्स में नहीं हुआ करती थी, स्पेशली क्लास ट्वेल्थ में। तो क्या ये सब नई चीज़ें सामने आई हैं, उस पर हम थोड़ी सी फोकस करेंगे और आपको बताएंगे कि हमारे पेपर में क्या चेंजेज आया है। तो इस वीडियो में आपको मैं ये बताने की कोशिश करूंगा कि आपको किस तरीके से जो है अपने आप को मैनेज करके पढ़ना है। देखो बच्चों, पढ़ने के लिए बहुत कम समय रह गया। हो सकता है कि ऑनलाइन पढ़ाई में आपने कम पढ़ा हो, आप उतने सीरियस नहीं रहे हो, आपके टीचरों ने ये भी कहा हो कि साल भर लॉकडाउन नहीं खुलेगा तो ऑफलाइन पेपर कैसे हो पाएगा। लेकिन बच्चों अब ये कंपलसरी है क्योंकि कंपार्टमेंट का भी ऑफलाइन पेपर हुआ, तो इसका मतलब ये कि अभी समय है, मतलब हो सकता है कि फेब के एंड में या मार्च में पेपर हमारा हो। तो अब क्या है, चार पाँच महीने रह गए। वो चार या पाँच महीने जो हैं वो देखने के हैं, आपको अपने पढ़ाई पर बहुत कंसंट्रेट करना है।
और जो पेपर सीबीएसई ने इशू किया है उसको आपने ध्यान में रखना है। तो क्या-क्या चेंजेज हैं इस पर हम बात करेंगे। देखो, जैसे पेपर पहले थर्टी मार्क्स का वो थ्री आवर्स का था, वैसे ही पेपर अब भी थ्री आवर्स का ही है। पिछले साल जो है एटी मार्क्स का पेपर हुआ था, अब भी एटी मार्क्स का पेपर है। बस पहले सेक्शंस में चेंजेस थे, नंबर ऑफ जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन था उसमें चेंजेस था। पहले बहुत समय से क्या आ रहा था पहले कि वन, फोर और सिक्स मार्क्स के ही क्वेश्चन थे, फिर वन मार्क्स के हुए, टू मार्क्स के हुए, फोर, सिक्स मार्क्स के हो गए। अब बच्चों क्या हुआ, पिछले साल क्या हो गया कि कुछ एमसीक्यू इसमें आ गए, कुछ शॉर्ट टाइप के क्वेश्चंस आ गए, ठीक है, और फिर फोर मार्क्स के और सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन थे। लेकिन बच्चों इस साल का जो सैंपल पेपर है जो सीबीएसई ने अब इशू किया है उसमें क्या क्या है। देखो पहले क्या था कि section A, section B, section C और सेक्शन डी, यहाँ ऐसा नहीं है। यहाँ क्या कह रहा है कि पूरा पेपर जो है दो पार्ट में डिवाइड है और दोनों पार्ट्स कंपलसरी हैं। भाई दो पार्ट में डिवाइड है, पहले सेक्शन में डिवाइड होता था, अब पे, पूरा पेपर दो पार्ट में डिवाइड है। जैसे मान लो कि कोई क्वेश्चन नंबर फाइव है या टेन है या इलेवन है, एक एग्जाम्पल ले लें, और उसमें पार्ट दे रखे ए बी सी। तो वैसे ही बच्चों क्या है कि पूरा क्वेश्चन पेपर दो पार्ट में डिवाइड है और उन पार्ट में अंदर सेक्शंस बने हुए हैं। तो जो हमारा पार्ट ए है उसमें कितने क्वेश्चंस हैं, ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस हैं। जो पार्ट ए है उसमें ट्वेंटी फोर मार्क्स के क्वेश्चंस हैं, सॉरी तो ट्वेंटी फोर क्वेश्चंस नहीं, ट्वेंटी फोर मार्क्स के क्वेश्चंस हैं उसमें, जिसमें क्या होगा कि कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप होगा और कुछ शॉर्ट आंसर टाइप का होगा। और पार्ट बी जो है वो पूरा डिस्क्रिप्टिव होगा, उसमें आपको लिखना ही पड़ेगा। मतलब अभी मैं बताऊंगा दो नंबर के कितने होंगे, तीन नंबर के कितने होंगे और फाइव मार्क्स के कितने होंगे। तो हम बात करते हैं कि जो पार्ट ए, पहले पार्ट ए की बात करेंगे फिर पार्ट बी की बात करेंगे। देखो बच्चों पार्ट ए में क्या है कि दो सेक्शंस हैं, पार्ट ए में दो सेक्शंस हैं। तो ए जो पार्ट ए में दो सेक्शंस हैं, उस आप देखें जो क्वेश्चन पेपर है हमारा कि वो पार्ट ए दो सेक्शन में डिवाइड है, जिसमें सिक्सटीन क्वेश्चन है, वेरी शॉर्ट टाइप के सिक्सटीन क्वेश्चंस हैं, और सेक्शन बी में दो क्वेश्चंस हैं।
उनमें कुछ चेंज हुआ, वो अभी बताता हूँ मैं आपको। तो जो सेक्शन ए है हमारा पार्ट वन का, उसमें 16 वेरी शॉर्ट आंसर टाइप के क्वेश्चंस हैं। जैसे कि हमारे क्या होता था कि अभी आ रहे थे इससे पिछली साल वाला जो 1920 का पेपर था कि पहले 20 क्वेश्चंस थे, उसमें 10 एमसीक्यू और 10 वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस थे। तो ऐसे ही इस फ़र्स्ट वाले सेक्शन में 16 क्वेश्चन वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस हैं, वन वर्ड के हो सकते हैं, अलग अलग टॉपिक्स से होंगे। बच्चों जब भी इन क्वेश्चन को पढ़ेंगे आप तो बहुत ही थारोली जब आप पढ़ेंगे तभी आपको क्लियर होंगे ये क्वेश्चंस। सेक्शन टू में क्या है कि दो क्वेश्चंस हैं, पार्ट ए के सेक्शन टू में दो क्वेश्चंस हैं। ये एक नया कंसेप्ट सामने आया भाई, सीबीएसई ने अब से पहले ट्वेल्थ में ऐसा कभी भी इंक्लूड नहीं किया जैसा कि फर्स्ट टाइम इंक्लूड कर रखा है। भाई ऐसा कभी भी मुझे पढ़ाते बहुत सालें हो गई, लेकिन ऐसा कभी भी ऐसा नहीं हुआ। दो वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन हो सकते आते थे कभी बहुत शॉर्ट में, मतलब मेन क्वेश्चन होता था उसके साइड में वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन हो जाता था। लेकिन यहाँ पर क्या है, केस स्टडी एक नया वर्ड सामने आया आपके लिए। केस स्टडी मतलब सेक्शन सेकंड में दो क्वेश्चन होंगे और वो क्वेश्चन कैसे होंगे, केस स्टडी बेस्ड क्वेश्चंस होंगे। उनमें पाँच ऑप्शंस होंगे, पाँच एमसीक्यू होंगे और उन पाँच में से आपको क्या करना होगा कि चार जो है आपको अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। तो मतलब क्या हो गया कि 16 मार्क्स का तो वो हो गया, वो 16 क्वेश्चंस तो वो हो गए और 8 क्वेश्चंस ये हो गए, ठीक है ना। तो ये तो बच्चों क्या हुआ कि पार्ट ए की बात है, जिसमें कि पार्ट ए में दो सेक्शन से थे, एक सेक्शन ए और एक सेक्शन बी। सेक्शन ए में क्या था कि 16 वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस थे और सेक्शन बी में क्या है कि दो केस स्टडी वाले क्वेश्चन है, जिनमें पांच, हर एक केस स्टडी में पाँच एमसीक्यू दे रखे होंगे, जिनमें आपको चार अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। तो ये बच्चों बात हुई हमारी पार्ट ए की। अब देखो पार्ट बी। पार्ट बी में क्या है कि पार्ट बी में बच्चे तीन सेक्शन है हमारे पास। भाई जैसे पहले हमारे section A B C D था और यहाँ पहले पूरा पेपर दो पार्ट में डिवाइड हो गया। अब पार्ट ए हमने डिस्कस कर लिया। अब पार्ट बी में जहाँ जब हम आते हैं तो यहाँ पर क्या है कि तीन सेक्शंस हैं। से उन सेक्शन को किसने क्या कहा कि सेक्शन थर्ड, सेक्शन फोर्थ और सेक्शन फाइव। तो बच्चों जो सेक्शन थर्ड वाला होगा उसमें दस क्वेश्चंस होंगे, टेन क्वेश्चंस होंगे और हर एक क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा।
हर एक क्वेश्चन टू मार्क्स का होगा, जिनमें कि तीन क्वेश्चंस में क्या होगा कि एक इंटरनल चॉइस आपको दे रखी होगी। टेन क्वेश्चंस में ये बात और है कि किन्हीं भी तीन क्वेश्चंस में उसने इंटरनल चॉइस दे रखी होगी। तो बच्चों, इसका मतलब क्या हुआ कि दो मार्क्स वाले क्वेश्चंस जो हैं वो टेन है और टोटल उनका वेटेज कितना हो जाएगा, ट्वेंटी मार्क्स का हो जाएगा। फिर हम बात करते हैं सेक्शन फोर की, जहां हमारा क्वेश्चन जो फोर मार्क्स के क्वेश्चन आते थे वो क्वेश्चन सब क्या हो गए कि थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे और वो कितने होंगे, नंबर सेवन क्वेश्चंस होंगे। तो इसका मतलब क्या हो गया कि तीन मार्क्स के जो क्वेश्चन होंगे वो ट्वेंटी वन मार्क्स के होंगे। और बच्चों ये जो ट्वेंटी वन मार्क्स के क्वेश्चन होंगे, अब पहले क्या था कि फोर मार्क्स का क्वेश्चन फोर मार्क्स के लेवल का हुआ करता था, टू मार्क्स का क्वेश्चन टू मार्क्स के लेवल का हुआ करता था और सिक्स मार्क्स वाला सिक्स मार्क्स के लेवल का हुआ करता था। लेकिन यहाँ पर क्या है कि इसने एक नया कंसेप्ट सामने आ गया कि थ्री मार्क्स के क्वेश्चन अभी तक कभी नहीं आए, तो सात क्वेश्चन तीन नंबर के होंगे जिनका की लेवल मैं बताऊंगा आपको किस लेवल के वो क्वेश्चंस होंगे, या तो इसी वीडियो में बताऊंगा या नेक्स्ट वाली में बताऊंगा। और ये भी बताने की कोशिश करूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में कि किस चैप्टर से किस टाइप का क्वेश्चन और कितने क्वेश्चंस किस चैप्टर से आएंगे और कितने मार्क्स के होंगे। तो फिर बच्चों सेक्शन एक फाइव है, जहां सिक्स मार्क्स के क्वेश्चन हुआ करते थे, इसने क्या किया कि अब क्वेश्चन फाइव मार्क्स का क्वेश्चन कर दिया इस साल। तो फाइव मार्क्स के कितने क्वेश्चन होंगे, तीन क्वेश्चन होंगे। हाँ, यहाँ पर एक अच्छी बात क्या है आपके लिए कि तीनों क्वेश्चंस में इंटरनल चॉइस आपको प्रोवाइड होगी। जैसे दो मार्क्स वालों में कितनी, तीन क्वेश्चंस में चॉइस अवेलेबल है, और थ्री मार्क्स वाले में तीन क्वेश्चन, वो थ्री मार्क्स वाले में जो है कितनी चॉइस अवेलेबल है, दो क्वेश्चंस में चॉइस अवेलेबल है। और फाइव मार्क्स वाले तीन क्वेश्चन होंगे तो तीनों क्वेश्चंस में ये अवेलेबल होंगे चॉइस। तो हो सकता है कि ऐसा इसलिए किया गया हो कि हमारे सिलेबस का ज़्यादा से ज़्यादा पार्ट कवर अप किया जाए, क्योंकि एक CBSE के सैंपल पेपर से बहुत सारा डिसीजन नहीं लिया जा सकता, बहुत सारा हम नहीं सोच सकते उसके बारे में कि ये हमसे क्या बता रहा है। हो सकता है कि थोड़ा चेंज आ जाए अगले वाले सैंपल पेपर में, लेकिन बेस से बेस इसका यही होगा।
तो बच्चों, ये हमारे जो सीबीएसई का चेंज है इस बार के क्वेश्चन पेपर में, वो इस तरीके का चेंजेस थे। अब इससे आगे मैं आपको बताऊंगा कि पार्ट ए में किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो देखनी पड़ेगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि हर चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन, कितने मार्क्स का कहां कहां से आना है आपको और किस तरीके से आपने प्रिपरेशन करनी। तो बच्चों नेक्स्ट वीडियो देखना कतई ना भूले, क्योंकि उसमें मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी आपको देने वाला हूं। आप इस वीडियो को भी देखें और अगर आपको लगे कि आपके मतलब की है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। थैंक यू, जय हिंद।